इस experiment में अगर आप एक स्टो को बीच में से काटके उसके एक टुकडे को ग्लास में डाले और दूसरे टुकडे से उसके उपर फूक मारे तो ग्लास के अंदर पड़े हुए स्टो से पानी की छोटी छोटी बूंदे फुआरे की रूप में निकलना शुरू हो जाएंगी और ऐसा होगा प्रेशर में डिफरेंस की वजए से बहती हुई हवा लो प्रेशर जोन बनाएगी जिसकी वएसे पानी स्टो से निकल कर सीधा उपर आ जाएगा और हवा के साथ छोटी छोटी बूंदों में आगे निकल जाएगा और इसी चीज़ का इस्तेमाल करके पेट्रोल को हवा के साथ कार्बूरेटर के अंदर मिक्स किया जाता है और कार्बूरेटर के अंदर भेती हुई यही तेज हवा पेट्रोल को फ्यूल टैंक से खीच लेती है